समय जिसका साथ देता है वो बड़े बड़ों को मात दे देता है। अमीर के घर पे बैठा कौवा भी सबको मोर लगता है और गरीब का भूखा बच्चा भी सबको चोर लगता है। इंसान की अच्छाई पर सब खामोश रहते हैं, चर्चा अगर उनकी बुराई पर हो तो गूँगे भी बोल पड़ते हैं। देश विदेश में बैठे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूँ मोहित Kamal Shrimali और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ साप्ताहिक राशिफल के इस एपिसोड में। हम बात करने जा रहे हैं 24 जुलाई 2023 से लेकर के 30 जुलाई 2023 की। ये सप्ताह आपके लिए कैसा रहेगा? महिला के लिए यानी कि गृहिणी, उनके लिए कैसा रहेगा, स्टूडेंट्स के लिए कैसा रहेगा, व्यापारियों के लिए, तो वहीं नौकरी पेशा लोगों के लिए भी, और खास तौर पे वृद्ध लोगों के लिए सेहत को लेकर के कहां पर उनको ध्यान रखने की जरूरत है और कहां पर बिना किसी चिंता के आगे बढ़ सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए शुरुआत करते हैं राशिफल की। अब बात करते हैं MITHUN Rashi की। तो MITHUN Rashi के लिए ये कहा जा सकता है ये हफ्ता एक मैराथन है कि शुरुआती समय जो मैराथन का होता है उसमें जो पेस बिल्ड कर लेता है उसके बाद में उस पेस जो है उसको वो मेंटेन करने की कोशिश करता है। यही चीज आपके लिए भी है। हफ्ते की शुरुआत थोड़े संघर्ष के साथ में हो सकती है, या ये कहें कि सेहत साथ नहीं निभा रही, पर बात इतनी सी है कि वापस रिकवरी मोड भी आएगा, उसके बाद में वापस बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव टाइम पीरियड आएगा, तो आप वापस रिकवरी करते हुए शानदार पॉजिटिविटी में जरूर जाएंगे। बस बात इतनी सी है कि जो हफ्ते की शुरुआत है वो वहां पर डगमगा नहीं जाए, इतना सा ध्यान रखना है। व्यापारी वर्ग के लिए बात करते हैं तो यहां पर शुरुआती समय में शत्रु जो है कहीं ना कहीं पे दबाव डालने की कोशिश कर रहे हैं, इधर उधर से रूमर्स फैला रहे हैं। बात इतनी सी है कि रूमर्स फैला रहे हैं, कोशिशें कर रहे हैं, उनकी कोशिशें सफल नहीं होने वाली। यहां पर उनको मुंह तोड़ जवाब देने की बात हो तो वो भी आप करते नजर आएंगे कि अपने काम को यहां पर ज्यादा फोकस कीजिएगा, अपने काम पर ज्यादा अगर आप आगे बढ़ेंगे, अपने काम को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे तो शानदार परिणाम मिल जाएंगे। बड़े ऑर्डर्स की बात हो, कहीं ना कहीं यह कहा जाए कि कमिटमेंट्स जो दे रहे हैं, शुरुआती समय में अगर कमिटमेंट्स दे रहे हैं तो सोच समझ करके दीजिएगा। दूसरों के बहकावे में आकर के या कंपटीशन को देखते हुए गलत कमिटमेंट दे देना कि सामने वाला ये कमिटमेंट दे रहा है, मेरे हाथ से ये कॉन्ट्रैक्ट जा सकता है, तो इस बात का ध्यान रखें कि सामने वाले को मालूम है कि कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं मिलने वाला, पर प्रेशर बिल्ड करना है, सामने वाले का काम कैसे खराब करूं, ये कोशिशें चल रही है लोगों की आपके लिए। तो ऐसे में प्रेशर में मत आइए, जो रियलिस्टिक कमिटमेंट्स है वो दीजिए जो आप सही से निभा सकते हैं, क्योंकि स्वयं की जुबान से पीछे जाने का मौका नहीं मिलने वाला। यहां टेक्नोलॉजी को लेकर के कुछ परेशानियां हफ्ते के मिडिल में हो सकती हैं, जिनको वापस समय रहते सुलझा भी लिया जाएगा, चाहे वो फैक्ट्री के अंदर मशीनरी के खराब होने की बात हो, रिपेयरेंस की बात हो, तो इन चीज़ों को लेकर के कुछ गड़बड़ी हो सकती है जिसको मेंटेनेंस या तो फिर क्विक एक्शन वो आपको करने की जरूरत पड़ेगी और उससे परिणाम आपको फिर भी शानदार ही मिलेंगे। बात यही है कि अंत जो है वो तो भला ही है, पर जो बीच में काम है वहां पर मेहनत, संघर्ष ये सभी देखने को मिलेंगे। कहा जाता है ना कि अंत भला तो सब भला, तो आप यही मान के चलिए कि हफ्ता तो पॉजिटिव ही है, बहुत अच्छी कमाई करने को मिलेगी, जो सोच सकते हो वो पा सकते हो। अब बात करते हैं नौकरी पेशा लोगों की, तो हफ्ते के शुरुआती समय में चाहे ऑफिस से एब्सेंट होने की बात हो, समय पर ना पहुंचने की बात हो, या फिर झूठे कमिटमेंट्स दे दिए हैं, या फिर झूठा बहाना बनाए उसके अंदर पकड़े चले जाएं, तो इससे कुछ परेशानियां खड़ी हो सकती हैं। जहां पर टीम मेंबर्स हैं, सपोर्टिव बड़े थे, तो यहां पर सपोर्ट छिनता नजर आ सकता है, पर वापस बहुत समय रिकवरी के लिए भी मिलेगा। तो पर आपको फ्रस्ट्रेशन इस बात की रहेगी कि हर किसी के साथ में लीनियंसी है, हर किसी को बड़े ही प्रेम से बात की जाती है, पर आपके साथ में कठोर वचन इस्तेमाल किए जाएंगे। आपको जो एक मार्जिन ऑफ एरर है वो तक नहीं दिया जाएगा। उस चीज को लेकर के कहीं फ्रस्ट्रेशन बिल्डअप होने वाली है, पर हफ्ते के अंत में वापस जाते हुए उससे छुटकारा आपको मिल जाएगा। जैसे मोदी जी कहते हैं ना कि सबका साथ सबका विकास, वही चीज आज के दिन आप अपने लाइफ में भी अप्लाई कीजिए इस हफ्ते में कि सबका साथ जब आपको मिलेगा तो सबका विकास भी साथ में ही होगा, सबका भला होगा। तो ऐसे में ये सोचना कि मेरा भला हो जाए, मैं अपना पहले कर लूं, इस मानसिकता से इस हफ्ते में आपको बाहर निकलने की जरूरत पड़ेगी। ऐसे समय में थोड़ा ऑफिस पॉलिटिक्स जो है उससे आपको अपने आप को बचाव करते हुए आगे बढ़ाना है। खासतौर पे महिलाओं से कहीं ना कहीं जो बात करते हैं उस बात करने के लहजे को सुधारने की जरूरत पड़ने वाली है। अब बात करते हैं स्टूडेंट्स की, तो स्टूडेंट्स के लिए हफ्ता मैं यही कहूंगा कि बेहतर है, चिंता की बात नहीं है, आराम से गुजारते हुए चले जाएंगे। जो मैराथन मैंने शुरू में कही थी कि शुरू में जो इंसान अच्छे से दौड़ लेता है, पेस बना लेता है, उसके बाद में उस पेस को मेंटेन करने की बात होती है। तो आपके लिए भी यही है कि पेस एक बार बना लीजिए, एक बार स्पीड पकड़ लीजिए। शुरुआती समय में हाँ थोड़ी मेहनत ज़्यादा करनी होगी, थोड़ा अनकंफर्टेबल ज़्यादा लगेगा, ये लगेगा कि बाकी आराम कर रहे हैं, मैं इतनी मेहनत क्यों कर रहा हूँ। ये जो मानसिकता है इससे बाहर निकलने की ज़रूरत पड़ेगी। मेहनत शुरुआती समय में जो कर लिया, अंत में जाता जाता आराम से हर चीज़ को भोगने का काम करेगा। चाहे पेमेंट्स निकालने की बात हो, तो यहां पर अपने पिताजी का साथ देते हुए उनके कंधों के ऊपर से कुछ बोझ आप हल्का करते हुए जरूर नजर आ जाएंगे।
गृहिणियों की बात हो तो हो सकता है कि मन मुटाव जो है या फिर कहा सुनी घर में ये थोड़ी हो जाए, आपका सुझाव जो है उसको लेकर के बर्ताव थोड़ा बदल जाए, पर मान करके चलिए कि हस्तक्षेप या इंटरफेरेंस तो इस हफ्ते आपको करना ही पड़ेगा अपने घर में, चाहे वो घर की खर्चों को लेकर के है, घर में रिश्तों को लेकर के है, या फिर अपने घर में देवर उनको लेकर के रिश्तों की बात चल रही है, तो आपके सुझाव आपको जरूर देने चाहिए। इस समय में आपके कदम पीछे हटाने की बात मैं नहीं कर रहा हूं। जो आप एक्शंस करेंगे, जो आप बातें करेंगे, उसका एप्रिसिएशन आपको जरूर मिलेगा। बस बात यह है कि सही को सही कहने में समय थोड़ा ज्यादा लगता है। बुरे के ऊपर तो उंगली उसी समय उठा देते हैं लोग। आपको यही मान के चलना है कि जो आप कर रहे हैं उसका फल आपको जरूर मिलेगा। आप अपने घर के भले के लिए जो कर रहे हैं उसका परिणाम आपके लिए सुखद ही रहने वाला है। अपने लाइफ पार्टनर के साथ में अच्छी बिल्ड कहें या फिर ये कहें कि अच्छे रिलेशंस बनना, अच्छी बातें होना उनके साथ में, जो मन मुटाव है या फिर कहीं ना कहीं पे जो कहा सुनी है उसको बहुत ही शांति से आप वापस नॉर्मलाइज कर देंगे। घर के अंदर ओवरऑल पॉजिटिविटी ही देखने को मिलेगी। हेल्थ वाइज भी यहाँ पर यही कहूँगा कि शुरुआती समय में मौसमी बीमारी से थोड़ा परेशान होना पड़ सकता है, पर उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। बहुत ईजिली रिकवर करेंगे। इस हफ्ते को बिना चिंता के गुजारने की ज़रूरत है। घूमिए फिरिए, आराम से एंजॉय कीजिए इस हफ्ते को। जो होना है वो आपके लिए पॉजिटिव ही होना है। तो ये तो बात हुई साप्ताहिक राशिफल की। अब यहां पर एक विशेष सूचना कहें या उपाय कहें आपके लिए, ये आपको बताने जा रहा हूं। रुद्र, जिनको कि शिव के नाम से जाना जाता है, वेदों में भगवान शिव को रुद्र कहा जाता है और माना जाता है रुतम दुखम द्राव्यति नाश्यति तिरुद्र, मतलब है कि भगवान रुद्र यानी कि शिव सभी दुखों को दूर कर देते हैं और परम कल्याणकारी हैं। वैसे तो भगवान शिव जल्दी ही प्रसन्न हो जाते हैं, लेकिन उन्हें तुरंत प्रसन्न करके उनसे मनचाहा आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए वेदों और पुराणों में एक विशेष पूजा का वर्णन है। इस पूजा को कहा जाता है रुद्राभिषेक और इसको सबसे श्रेष्ठ बताया गया है। और रुद्राभिषेक पूजा के लिए कई लाभ प्राप्ति वाले उपाय भी हैं। यजुर्वेद, इनसे भगवान शिव का रुद्राभिषेक करने से मनचाहा वरदान प्राप्त होता है और इससे सभी ग्रह बाधाएं भी दूर होती हैं। और यहां पर श्रावण माह में किसी भी पवित्र दिन यानी कि खास तौर पे तो सोमवार के दिन रुद्राभिषेक पूजा करते हैं अगर आप, तो सबसे ज्यादा आपको वरदान मिल सकता है, या तो ये कहें सुख समृद्धि हो, मनोकामना हो, उसकी पूर्ति हो सकती है। यहां पर आपके पास में एक अवसर है।
अगर आप अपने लिए, अपने परिवारजन के लिए, खास तौर पे अपने परिवार में जो मुखिया हैं, हेड हैं, उनके नाम से अगर रुद्राभिषेक करवाना चाहते हैं, अपनी कोई मनोकामना पूर्ति के लिए रुद्राभिषेक करवाना चाहते हैं, तो इन नंबर्स पे आप संपर्क कर सकते हैं। मेरे टीम मेंबर्स आपकी सहायता करने की पूरी कोशिश करेंगे, माने या ना माने। यही नहीं, आपकी रक्षा के लिए भी महादेव सदैव आपके आसपास रहते हैं। इसी के साथ में आज्ञा दीजिए, वापस साप्ताहिक राशिफल लेकर के आपके सामने बहुत ही जल्द आऊंगा। वैसे आप अगर देखना चाहते हैं, हर रोज अपने बारे में जानना चाहते हैं, तो आज का राशिफल प्रोग्राम मेरे चैनल पर उपलब्ध है। सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगर पहली बार आ रहे हैं तो, और बार-बार आते रहते हैं तो आज का राशिफल प्रोग्राम आपको कैसा लगता है ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और क्या और आप जानना चाहते हैं उसके बारे में भी हमें ज़रूर बताइए, क्योंकि लगातार ये साप्ताहिक राशिफल जो है एक नई पहल है। इसके अंदर क्या सुधार करने चाहिए हैं और किन बातों पे आपको जानकारी चाहिए है, सब चीज़ों को आगे बढ़ते हुए बेहतर बनाया जाएगा। हमेशा की तरह प्रार्थना तो आप मेरी जानते ही हैं कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे और सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम, हर हर महादेव एवं जय हिंद।